आज हम देखने वाले हैं कि रियल इमेज क्या होती है और वर्चौल इमेज क्या होती है और दोने के बिच का डिफरेंज क्या होते है So images जो है वो दो type की होती है Real और virtual Real image क्या होती है एक ऐसी image जिसे हम screen पर obtain कर सकते हैं Screen पर obtain कैसे करेंगे यह इसे वीडियो में हम आगे देखने वाले हैं अगर मैं simple language में बोलू तो कोई भी ray reflect होने के बाद अगर खुद से intersect होती है तो उस समय जो image बनेगी वो होगी real image बट अगर वो खुद से intersect नहीं कर रही है मतलब हम उसे पीछी की तरफ extend कर वा रहे हैं ताकि वो intersect करे जो कि हम अमारे पहले वीडियो में देख चुके हैं तो उस image को कहेंगे virtual image जिसका मतलब होता है कालपनिक यानि के एक imaginary image जो हमारे brain इंटरप्रेट करता है इस वीडियो में बस इतना ही ठेंक यू